नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज पी आर मैं हूँ आदेश पूरी आज पत्ना हाई कोट का एक काफी महतोपोर निर्णाय आया यह निर्णाय जो है सेनारी हत्याकांड जो की 18 मार्च 1999 को जहानाबाद के सेनारी गाउं में हुआ था उससे सम्बंदित है वर्ष 2016 में जहानाबाद लोवर कोट ने इस हत्याकांड से सम्बंदित 13 लोगों को सजा सुनाई थी जिसमें 10 लोगों को फांसी की सजा दी गई थी और 3 लोगों को आजीवन करावास की सजा दी गई यह 13 लोगों को बरी कर दिया गया है सबसे पहले आपको हम बताएं कि सेनारी में 18 मार्च 1999 को सेनारी गाउं में 500 से लेकर 600 संख्या के बीच MCC उगरवादियों के कैडर आते हैं और यह गाउं मुलता अगड़ी जाती जो फरवार क्लास है भूमियार बहुल गाउं है और घर को चुना जाता है और जो चिनहित घर होते हैं उनके मर्दों को बाहर खीचच कर निकाला जाता है एक लाइन में बांधा जाता है और उनकी गला काटकर बड़ी ही निशन सत्य कर दी जाती है पूरा जो है और बताएं आपको 40 लोग की जाती है लेकिन 6 लोग बच जाते हैं पूरा हलकम बसता है पूरे देश में और इसको लेकर जो है जांच कर वाई यह सब का सुरू होता है और सबसे बड़ी बात इसमें भुम्यारों की मौथ हूई थी और 2016 में जितने भी अवियोग थे तेरा वियोग दो फरार चल रहे हैं इसमें इसलिए उनकी सजा नहीं सुनाई गई थी लोवर कोट द्वारा तेरा लोग, दस लोग, फांसी की सजा और तीन लोग, उम्र कैद की सजा, हाई कोट ने इने बरी कर दिया सबसे बड़ा प्रस्ट फिर सेनारी हत्याकान किया किसने, आखिर वो कौन लोग थे जो कि 40 लोग को बांध कर लाएं, जिसमें 34 लोग का हत्या कर दिये, 6 लोग किसी तरह बाच गया आपको हम बता दे कि घटना इतना तोड़ने वाला था, इतना हिरदै विदारग था कि उस समय बता दे आपको कि कनफर्म करने के लिए, जो हत्याय हुई थी, उसे गला काटने बद कनफर्म करने कि लिए उनकी पेट को चिरशिर के देखा गया, कि कहीं जिन्दा तो नहीं ह और इस घटना के अगले दिन ही पटना हाई कोट के रेजिस्टरार पद्म नरायन सिंग यहां पहुंचे सेनारी उनका गाउं था अपने परिवार के आठ लोग की फाड़ी फाड़ी हुई लासे देखकर उन्हें दिल का दौरा आया और वो भी मर गया समझे कितना ये हिर्दय विदारक जो है घटना है और उसमें बिहार में दौर चला था लश्मन पुरबाथे सेनारी बतानी टोला संकर बिगहा मियापूर्स नरसंगहार लेकिन एक सबसे बड़ा आश्चर है कि भले ही ये जितने भी नरसंगहार हुए ये लालू यादा और अबरी देवी के सासन काल में हुए लेकिन इनकी सुनवाई सुसासन बाबू की राज में हुई और सबसे बड़ा आश्चर कि आज तक इतने बड़े-बड़े नरसंगहार हुए सुसासन बाबू की पुलिस जो है इन सारे नरसंगहारों को निचली आदालत में तो हुई है वह सारी आपको हम बताते हैं सबसे पहले अगर हम बात करें तो बिहार के सबसे बड़े नरसंगहार लश्मन पूरबात है यह बिहार के नरसंगहारों में सबसे बड़ा और निरसंस नरसंगहार माना जाता है इसमें बच्चों और गर्वती महिलाओं को भी निसान बना दिया कई परिवारों में काम धंदा काम का समालने के लिए महिला भी नहीं बची कुछ परिवारों में तो सिर्फ बच्चे ही जीवित रह गए और इसका देखिए जो फैसला हुआ इतना बड़ा कांड जो की देश भर हिल गिया था इससे कि आकर जातिये जो नरसंगहार है इसका इतना बड़ा उधारन बिहार ने दिया और ये काफी निर्संस था डड़ावना था और देखिए यहां पर जो सुसासन की सरकार में ये पूरा जो है ये कोट की करवाई चली और इस मामले में पटना की एक विसेस आदालत ने 7 अपरेल 2010 को 16 दोसियों को फांसी और में हुआ है कि तेरहों जो अब दोसी थे उनको बरी कर दिया गया फिर से अभी हम और चर्चा करते हैं संकर बिग्हा नरसंगहार ये 25 जनवरी 1999 को संकर बिग्हा जिसमें 22 दलतों की हत्या की गई और 18 मार्च नियुक्त के मात्रे दो महीना से भी कम समय बाद जहानाबाद क की हत्या की गई घटना के 16 वर्स बाद 2015 में 13 जनवरी को इस मामले में फैसला सुनाय गया जहानाबाद जिला आदालत ने सबूतों के अभाव में सभी 24 अभियुक्तों को बाईज्यत बरी कर दिया जातिये नरसंगहारों से जुड़ा यह सायद पहला मामला था जिसमें सभी अभियुक्त निचली आदालत से ही बड़ी हो गया मामले के सरकाई वकिल अर्विंद कुमार दास के मुतावित घटना के सुचक के साथ सभी गवाह अदालत में पुलीस को दिये अपने बयानों से मुकर गये इसी को मुखहदार बनाते हुए अदालत ने सभी अभियुक्तों को बड़ी कर दिया इस हत्याकंड में ज़्यादा तर अभियुक्त संकर बिगहा से पूरब में बमुस्किल एक किलोमीटर दूर धोवी बिगहा गाओं के रहने वाले सवन जाती के थे वही अगली जो है अगला जो नरसंगहार है वो 1996 में हुआ बथानी टोला 1996 में भोजपूर जिले के बथानी टोला गाओं में दलित, मुस्लिम और पिषडी जाती के 22 लोगों की हत्या कर दी गई माना जाता है कि 12 गाओं नरसंगहार का बदला लेने के लिए हत्याई की गई गया जिले के 12 गाओं में मावादियों ने 12 फरवरी 1992 को अगरी जाती के 35 लोगों की गला अरत्या कर दी थी साल 2012 में उच्च नेले ने इस मामले में 23 अभ्यूक्तों को भी बड़ी कर दिया था इस मामले में निश्ली अडालत के 3 अभ्यूक्तों को फासी और 20 अभ्यूक्तों को आजीवन कारावास की सजादी गई थी यानि कि जो 23 अभ्यूक्त थे जिन्हें लोवर कोट ने बहुत कड़ी सजादी थी लेकिन हाई कोट में ये बड़ी कर दिये जाते हैं इसी तरह मियापूर संहार और अंगाबाद के मियापूर में 16 जुन 2000 को 35 दलित लोगों की हत्या कर दी गई इस मामले में जुलाई 2013 में सरवच नियाले ने साक्ष की अभ्यूक्तों में 10 अभ्यूक्तों में सन 9 को बड़ी कर दिया तो आप समझ सकते हैं कि बिहार में इतने बड़े बड़े नरसंगहार हुए और इनहीं नरसंगहारों के कारण जो है बासपरी गवर्मेंट लालू यादों के सरकार को जंगल राज का नाम दिया और राष्टपती सासन की भी अनुसंसा की गई थी लेकिन बावजूद इसके आज तक एक भी मामले में ये प्रूफ नहीं हो पाया कि दोसी कौन था हलाकि सभी में एक को छोड़ दे तो सभी मामलों में लोवर कोट ने कड़ी कड़ी सजाए दी लेकिन हाई कोट आते आते सारे लोग बड़ी हो जाते हैं और जितने भी ये मामले हैं इन सभी की सुनवाई 2005 से लेकर 2015 की बीच में हुई जिसमें मैं नितीश कुमार सुसासन की सरकार है और ऐसे में पुलीस एक भी प्रूफ को कंटिनू नहीं कर पाती है हाई कोट तक की जो भी इस नरसंगहार में सामिल थे जाती है नरसंगहार में उनको सजा मिल पाएं आखिर सबसे बड़ा प्रस्ण यह है कि बिहार में इतने नरसंगहार हुए चाहे हो बारा नरसंगहर हुआ, बतानी टोला हुआ, संकर बिगा हुआ, मियापुर हुआ, सेनारी हुआ, लश्मन पूर्बाथे हुआ, सभी में जितने भी अभ्यूक्त थे वो बरी हो गए, तो आखी ये हत्त्याय की तो किसने? क्या बिहार में इतना लचर है, यहां का कानून विवस्था, जो कि गवाह हैं, उनको इतनी सुरक्षा तक नहीं दे पाता है, कि वो कोट में आए, और कोट में आकर बिना किसी ड़ के गवाही दे सके, जबकि इन सारे मामलों में, मैक्सिमम सुनवाई जो है, नितीश कुमार क सासन काल में ही हुई है, और गवाहों में इतना डर था, कि गवाह को किसी तरह पुलिस ने कॉन्फिडेंस में लेकर निचली आदाल तक तो अध्यूक्तों को सजा दिला दिया, लेकिन हाई कोट में वो प्रूफ जो है, वो नहीं रख पाएं, लेकिन और आपको बता दे हम कि हाई कोट में ये प्रूफ नहीं हो पाने का सबसे बड़ा कारण ये होता है, कि ये जो है, चुकि ये ऐसे नरसंगहार हैं, जो कि दलित और सवर्णों से जुड़े हुए हैं, और बिहार में जो जातिये वोट बैंक हैं, उसे भी परभावित करते हैं, एक बहुत बड़ में आएं, तो भागलपुर दंगा हुआ था, उसका वियक्तों को हमने सजा दिलाया, लेकिन नितिश कुमार कभी नहीं बोले कि उनकी आने से पहले भी बिहार में बहुत सारे जातिये नरसंगहार हुएं, जातिये दंगा हुएं, ये दंगा इंत कहा जाएगा, और इसमें हाई कोट से किसी भी जो अवियक्त है, उसकी सजा को बरकरार नहीं रखा गया, हाई कोट ने सभी को बरी करने कहीं काम किया, और कोट जो है सबूतों के अधार पड़ी है, अपना फैसला सुनाता है, और सबूत जो है बिहार पुलीस कोट के सामने, हाई कोट के सामने रखन नरसंगहार होते हैं लेकिन उसका आस तक गुनहगार उनको सजा नहीं मिल पाया और यही उस वेश्क गूरत बन भूका है ह। वही सेनारी के साथ भी हुआ, सेनारी में भी निशली आदालत ने 13 लोगों को जिसमें से 10 लोगों को फांसी और 3 लोगों को आजीवन करावास की सैया दिया था, उसे अपने परंपरा पर चलते हुए हाई कोट ने बरी किया, तेरा लोगों को तुरंत रहा करने के आदेज द तो फिलाल इतना ही वीडियो पसंदा लाइक शेयर करें हमारे चैनल न्यूस प्यार को सब्सक्राइब जरूर कर लें थन्यवाद